बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं आपका मोटिवेशन किया है आपकी इंस्पिरेशन किया है और ममा भुपाल तक भी नहीं गई थी और मैं उनको नेपाल लेकर गई और सबसे वड़ी बात है कि नेपाल में जित कर आई हवा और आंधी तो हमने देखी लिए कि हमने हव अब हमने प्लान किया है कि हम बनाएंगे बर्फ में रंगोली जहां पर ऑक्सिजन भी कम होता है हम उस लेवल पर जाकर रंगोली बनाएंगे और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएंगे उस छोटी सी बच्ची ने दस रुपे की रंगोली को आज उसने करोडों तक पहुचा दि चले कई जैसा दादी मुझे सपोर्ट करती थी मैंन में दादी को देखा बहुत सारे लोग कहते हैं मुझे रंगोली मिटाने वाली दीदी पर मैं आज आपको एक कहानी सुनाती हो कि यसे एक छोटी सी लड़की ने रंगोली मिटाते मिटाते औरों को सिखाते सिखाते नेशनल आर्टिस्ट भी कहते हैं और साथ में में सुच्छे इंदोर की ब्रैंड एमबेस्डर भी हूँ और रंगोली को इनके नाम से भी मुझे जाना जाते क्योंकि बहुत सारी रंगोली को बना कर मिटाया है अभी तक मैंने और बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बन हो गई और कॉलिज मिला इंदोर के बाहर बट वो अपनी दादी को बहुत जादा चाहती थी मतब दादी उसके लिए बैक बॉन थी सो वो उसकी फैमिली को छोड़कर जाना नहीं चाहते थी और एक दिन ऐसा हुआ डेट शायर 25 दिसेमबर 2014 उसने पेपर्स में कुछ पोट पोट्रेट देखने के बाद लगा कि ये खुद के पोट्रेट केसे बना दिये सबीन है मतलब क्या आइने में देखकर बनाया है या खुद की फोटो क्लिक करके बनाया है तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया था कि कैसे उसने ये बच्चों ने जो है पोट्रेट जो पेप बन गया और कार्टन इतना गंदा था कि फेस बिल्कुल मैच नहीं हो रहा था तो उसने क्या किया किया और उसके उपर कलरिंग करना स्टार्ट कर दिया कि शायद मेरे जो कपडों का कलर है उसको देखकर तो शायद पहचान में आ जाएगा कि वह मेरा ही पोट्रेट है ऐसा कर करते करते वह कलर पोट्रेट भी कंप्लीट हो गया बट कलर पोट्रेट भी मैच नहीं कर रहा था वो भी और थोड़ा सा खराब बन गया था फिर उसने क्या किया उसने अपने पोट्रेट पर अपना नाम लिख दिया ताकि अगर कोई देखे तो उससे समझ आजा जाए कि वो उसी का पोट्रेट है पर उसने महा पर विहार नहीं मानी उसने अपने सारे कजीन्स के पोट्रेट बना कर अपनी वाल पर लगा दिया और घर पे जितने भी लोग आते थे गेस्ट आते थे वो पोट्रेट देखकर बोलते थे कि वहा क्या बनाया है आप हमारे बच्चो को भी सिखाई है और ऐसा करते करते महां उनके पास स्टूडेंट्स आने लगे और उन्होंने सिखाना स्टार्ट किया सो एक छोटी सी लड़की जिसे कुछ भी नहीं पता था आर्ट के बारे में उसने एक न्यूस पेपर में किसी का पोट्रेट देखकर इंस्पिरेशनली और महां से बनाना चालू किया और बनाते बनाते सिखाना चालू किया सो जो छोटी सी लड़की के बारे में मैंने आपको बताया जिसने कार्टून वाले पोट्रेट बनाए थे वो भी खुद के वो मैं ही हूँ हाँ जी मैं पहले ऐसा ही बनाती थी आपको लगता है ना कि आप ऐसा बनाते हो आप शिखा दी जैसे नहीं बन पाओगे या उतना आगे नहीं पहुच पाओगे ऐसा नहीं है मैं आपको बढ़ाती हूँ अपनी जर्णी के बारे में मैंने केसे स्टाइट किया मुझे कुछ भी नहीं आता था मुझे आइस बनाते तक भी नहीं आती थी मेरे पास बच्चे आने लगे थे सीखने आने लगे थे मुझे समझ नहीं आता था कि मैं उन्हें केसे सिखा हू फिर मैं बहुत ज़ादा प्रैक्टिस करती थी, आईस बनाने की प्रैक्टिस करती थी, और जब आपके पस छोटे बच्चे आते हैं तब आपका निकलता है टैलेंट कि आप उनको केसे सिखाएंगे इजी वे में, और जब आप इजी वे में सिखाना चालू करते हैं, तो जगह में चले गई दादी के साथ, दादी मेरा बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टेम, तो वो भी कम होगा उनके लिए, वो आटो में मेरे साथ, पूरे सारे कॉलेजिस के चक्कर काटते काटते आई, फिर हमें पता चला कि जो नियो जी डीसी कॉलेज इंदोर में, उसके एड पाँच बज़े तक बंद हो जाएंगे और सेम डे पर, और तीन बज़े तक हम उस कॉलेज में पहुचें, और वहां जाकर पता चला कि हमें डॉक्यूमेंट लेकर आना है, और ऑनलाइन हमको रेजिस्ट्रेशन करवाना है, तब जो भी सारी एड्मिशन की प्रोसेस होती ह और बारिश बहुत जादा हो रही थी, बट दादी ने मेरा साथ नहीं छोड़ा, दादी ने पाँच नहीं बज़ने दी, उसके पहले घर से डॉक्यूमेंट लेकर आए, और एड्मिशन हुआ, एड्मिशन होने के बाद मुझे समझ नहीं आ रहा था कि बीए में क्या करना है, बीए में मेरे तीन सब्जेक्ट से, एक तो हिस्टरी था, ड्रॉइंग पेंटिंग था और एक था सितार, मतलब मैं सितार भी बजाती थी, फड़ा सा एक आर्टेस्ट होते है ना तो आर्टेस्ट को म्यूजिक से बहुत ज़ादा प्यार होता है, तो सितार के साथ साथ प्रॉइंग पेंटिंग करना स्टार्ट किया, और यहां से स्टार्ट होता है कॉम्पेटिशन, सो कॉलेज में कॉम्पेटिशन स्टार्ट हुए और कुम कुम मैम जो मेरी गुरू जिन्हें मैं मानती हूँ, तो उन्होंने बताया कि अब आपको यहां पर पार्ट लेना है और देखते हैं कि कौन सा student बहुत अच्छा करता है So normally मुझे नहीं पता था कि वो national या international तक मुझे लेकर जाएगा competition मैंने उसमें part लिया Part लेने के बाद मैंने वहाँ पर रंगोली बनाई, clay model बनाया और मैं अपने घर आ गई result का मुझे कुछ भी नहीं पता था और ऐसा होता है कि zonal level होता है मतब state होता है, zonal होता है और national होता है अगर आप जो district level है उसमें अगर आप cross कर देते हैं जो हमारा competition हुआ था तो अगर आपका first number आता है तो आप जाते है zonal और अगर second आता है तो आप जाते है स्टेट और zonal अगर आप cross कर देते हैं तो आप जाते है नेशनल और इंटरनेशनल सो मुझे पूरी उमीद थी कि मैं हारूँगी, मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है मैं घर आई और मैं आपका फोन आया कि आप आईए यूनिवर्शिटी से आपका फोर्म सब्मिट करना आपको बाहर जाना है competition के लिए सो मैं बहुत जादा excited हो गई थी कि मेरा state level में selection हो गया first नहीं तो second तो मेरी rank आई ही होगी तब ही मुझे बुलाया है मैं DAVV गई DAVV से मैं अपना जो फॉर्म है वो लेकर आई लेकर आकर मैंने मम्मी और दादी को बताया कि देखो ये मेरा फॉर्म है मुझे जाना है और कुछ भी आइडिया नहीं था कि केसे जाना है कहां जाना है क्या competition होगा कुछ भी आइडिया नहीं था और फिर माँम को call किया माँम को call करके बोला कि माँम मैं फॉर्म लेकर आगई हूँ अब इसे feel कैसे करना है तो माँम ने बोला कि ऐसे-एसे feel कर दो मैंने जब वो फॉर्म ध्यान से पढ़ा तो मुझे पता चला कि ये फॉर्म तो zonal level का है मतलब मुझे डायरेक्ट स्टेट में नहीं जोनल लेवल पर कंपीट करने का चांस मिला सो बहुत जादा खुश हुई मैं पहले तो बहुत जादा शॉक्ट हुई कि गलती से शायद मैं गलत फॉर्म लेकर आ गई हूँ जाद गए ऊगए तो बहुत स्केट कि बहुत से बत्तेट कि इसा कुछ भी नहीं था दो जाए कोई देचन के ऑच और शिलेक्शन के बाद मैं गई जाए हुआँगी जासी हमारे साथ कुछ भी आइडिया नहीं था बस मैं उठके चल दी थी कि नहीं इस बार तो कुछ कॉंपेटिशन में कर कर ही आउंगी हारूंगी बट कुछ सिख कर ही आउंगी तो हम गए जहां सी जहां सी पूरी टीम गई थी ड्रामा, स्केट, डांस की बहुत सारे बच्चे मेरे साथ गये थे बट महां जाकर जो मैंने बनाया वो इतना आजीब था कि मैं महां से हार कर आई बागी सब महां से ट्रॉफी लेकर आए थे बट महां मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला लखी ली उसके बाद फिर में स्ट्रेट भी गई क्योंकि जो सेकेंड आई थी वो अपसेंट हो गई थी पतानी मेरी किसमत में कुछ ऐसा है कि सारे रास्ते खुल जाते है और जो कुम-कुम मैम है उनको मैं हमेशा यही बोलती हूँ कि आप मुझे मनजिल तो दिखाते ही हो साथ में वो कोहरा भी हटा देते हो तो मुझे मनजिल तक पहुँचने में इतना टाइम नहीं लगता और दारी तो है ही मेरे साथ जो हाथ पकड़कर मनजिल तक तो पहुचा ही देती है तो यह फर्स और लास्ट था कि मैं कहीं पर हार कर आ रही हूँ उसके बाद भगवान की बहुत कृपा रही कि मैं हर जगह से जीत कर आई हूँ बहले ही मुझे फोर्थ प्राइज मिला है पर कुछ न कुछ मैं ले कर ही आई हूँ और फिर था कि मुझे इंटरनेशनल नाम के आगे लगाना है कि यह एक इंटरनेशनल आर्टेस्ट है तो मैंने कोई भी मुझा नहीं छोड़ा तो अगर आपकी लाइफ में भी कोई मुझा आता है तो उस मुझे पर चोका लगाना जरूर सीखना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है मुखे बहुत कम मिलते हैं और उस पर चोका लगा के आप बहुत आगे जा सकते हो कोई भी मुखा मिलता हुथा कोई भी competition है मैं कभी भी नहीं छोड़ती थी यहां पर मुझे मुखे मुखा मिला दादी की एज बहुत थी तो मैंने नानी को बोला कि नहीं आप मेरे साथ चलो आप मेरे साथ चलो बट फिर नानी ने बोला कि नहीं मम्मा को लेकर जा और मम्मा भुपाल तक भी नहीं गई थी और मैं उनको नेपाल लेकर गई और सबसे वड़ी बात है कि नेपाल में जीत कर तो बहुत गर्व की बात है मतलब मेरे लिए तो कि मैं इंडिया के बाहर जीत कर आई हूँ बहुत जादा प्राउड मुमेंट हो गया था वो मेरे लिए और उसी के साथ इंटरनेशनल नाम के आगे तो लगी गया था बट एक ही जगह जाकर इंटरनेशनल बोलना थोड़ा सा अजीब है फिर मैं थाइलेंड गई और थाइलेंड में भी मैंने एक्जिबिशन किया और मुझे मिला एक्सिलेंस अवार्ड और उसके बाद इंदोर में हमारे यहां पर जो डिये वी यूनिवर्शीटी है महां पर हुआ था इंटरनेशनल कॉमपेडिशन और जिसमें मैं मैं सोचा कि नहीं अब कुछ और बढ़ा करना है मैं तब पूरे वर्ल्ड में नाम करना है तो वो कैसे होगा वर्ल्ड रिकौर्ड से सो वर्ल्ड रेकॉर्ड प्लैंड करना कोई छुठी-मोटी बात तो नहीं है उसके लिए आपको चाहिए टीम और वो भी एसी टीम जो मन लगा कर काम करें और दिन राथ काम करें So मैंने जब सिखाना स्टााट किया थाि न मैं सो की भी नहीं उठती थी उसके पहले बच्चे अजाते थे घर पर वो बेठे रहते थे कि सिखानी थी उठेंगी वेसे ही हम उनसे सिखना स्टाट कर देंगे सो जैसे ही मैं उठती थी मुझे छोटे-छोटे बच्चों के बहुत प्यारे-प्यारे फेस दीखने को मिलते थे सुबह-सुबह और मैं दादी को अवज लगाती थी दादी चाय या फिर मम्मी को और फिर चाय पीते-पीते मैंने सिखाती थी तो महां से मैंने स्टार्ट किया था उसके बाद सिखाते-शिखाते आज यहां तक पहुँच जाओंगी बिल्कुल पता नहीं था जहां पर मैं सिखाती थी जो हमारी क्लासेस थी बारिश में महां पर पूरा पानी भर जाता था मतलब घर में पूरा पानी आ जाता था और बिलकुल भी जगे नहीं होती थी बहुत दिन तक हमको छुट्टिया करनी पड़ती थी बट जो मेरे स्टूडेंट्स थे जो स्टार्टिंग से आ रहे हैं जो अभी तक आ रहे हैं उन्होंने बहुत साधा साथ दिया उन्होंने तब से सिखा और फिर उन्हीं बच्चों के साथ मैंने टीम बनाई और अपना First World Record कम्प्लीट किया सो यह जो हमारा First World Record था ना यह बिल्कुल आसान नहीं था छोटे-छोटे बच्चों के साथ बहुत बड़ी रंगोली बनाना तीन हजार इसकार फिट की रंगोली बनाना, बोरियों से कलर निकालना और बहुत जादा कलर को मिक्स करना, थोड़ा सा, नहीं, बहुत जादा डिफिकल्ड था, क्योंकि न, मैं और अमर, अमर जो मेरा स्टूडेंट है, छे साल से वो मेरे सांथ मैं है, तो हम पोट्रेट बन मतलब को छोटा बेट कर रंगोली बना रहे हो, आप ठकोगी भी कम, और बहुत कम टाइम में कंप्लीट हो जाएगी, बट ये जो 3000 स्कर फिट की रंगोली थी, इसको बनाने में इतना जादा टाइम लगा, और साथ में बोरियों से कलर आपको डालना होता है, तो उसमें तो लाश के जैसे हम हो गए थे, मुझे कोई भी एज़े उठा रहा था, मुझे कुछ भी फील नहीं आ रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कि अब बस बहुत जादा थक चुकी हूँ, अब कुछ भी नहीं दिख रहा था, और फिर हमें रेडी हो कर आना था वापिस वहाँ पर जहां पर हमारा event था और media वाले भी सब आ चुके थे तो जैसे तेसे उस condition में मैं अपने घर गई, ready होकर आई अब सबसे बड़ा task था कि हमने record तो बना लिया है अब media के सामने camera face करके बोलना और मैं इतना camera friendly थी ही नहीं, कभी भी नहीं थी और अभी भी मैं बहुत जगज आती हूँ तो मैं बोल ली देती हूँ कि आप मुझसे रंगोली बनवा लीजे, वो मैं बना दूँगी बोलना मुझसे नहीं हो पाएगा तो तब भी यही था, जैसे तेसे हमने वो complete किया बड़ उसके बाद इतना जादा नाम हो गया कि एक छोटी सी लड़की ने सिखाते सिखाते इतना जादा सीख लिया कि वर्ल्ड रिकार्ड बनाया वो भी छोटे छटे बच्चों के साथ मिलकर सारे school going students थे और मैंने भी school से ही start किया था अपनी जरनी को मैंने struggle बहुत जादा किया बहुत सारे बच्चों को भी सिखाया उसके बाद भी जब मैं college जाती थी तो मुझे कुछ relatives बोलते थे कि कहां तुम MBBS छोड़कर यहां BA में तुमने admission लिया है क्या कर रही हो यहां पर तो बहुत जादा अजीव लगता थे कि शायद मैंने कुछ गलत तो नहीं कर दिया शायद ऐसा तो नहीं है कि मैं बहुत बड़ी चीज छोड़कर आई हूँ बट ऐसा कुछ भी नहीं था जो मैं छोड़कर आई थी ना उससे दस गुना मेरी महनत से मैं आगे बढ़ चुकी हूँ सो आप भी अगर आपके पास टालेंट है ना या कुछ भी आप बनाते हैं सिलाई, कड़ाई, बुनाई या निल आर्टिस्ट हैं आप या कोई भी हो आप अगर यूनिक करेंगे ना आपके आर्टवर्क में तो बहुत आगे चले जाएंगे सो बहुत लोगों के ताने सुने बहुत लोगों ने बहुत सारी बाते कही जब हमने रिकॉर्ड बनाया तो बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि उसका तो रिकॉर्ड ही नहीं था वो तो इतने सारे बच्चों के साथ मिलकर बनाया या तो वो record किसी और का है, उसने तो बस रंगोली बनाई है, ये सारी बाते भी मुझे बोली गई, बट मैंने वहाँ पर विहार नहीं मानी, दादी, दादी का इतना जादा support रहा मुझे, उन्होंने कभी ना मुझे पीछे पलट कर देखना नहीं सिखाया, उन्होंने बोला आगे चलते रहो और हमेशा सही करते रहो, जब मैं competitions में जाती थी, मेरे exams होते थे, exams होते थे, तो हम क्या करते थे, कि exam देने में जाती थी, मेरा backpack रहता था, रंगोली दादी पूरी छानती थी, दादी और ममी रंगोली के color छान के रखती थी, दादी उसे college तब लाती थी, college के बाहर वो 3 गंटे बेटती थी, कि मैं अपनी exam देकर आऊंगी, और फिर हम वहा से competition के लिए जाएंगे, so बहुत सादा दादी का support रहा, और एक बार तो ऐसा हुआ थे, कि मैं PMT के exam देने के ले गई थी, और auto से दादी मुझे लेकर गई थी, और महाँ पर बहुत बारिश हो रही थी उस time पर, मैंने exam दी, पूरा time में अंदर थी, तीन गंटे, तीन आते होए बाहर आए कि तो तेरे पास कोई तो होना चाहिए ना, तो दादी ना लखी ली, अगर वो नहीं होती, तो आज में यहां नहीं होती, so first world record के बाद हमने बनाया second world record, जो कि राम मंदिर के रंगोली का था, और जिनके साथ हम मिलकर ये पूरा प्लान कर रहे थे, उन record बनाना चालू किया, और दूसरे दिन, जब हमारा inauguration था, हमारी रंगोली complete हो गई थी, तो मैं पुरी दुनिया में चाह चुकी थी, मतलब मुझे नहीं बता था कि मेरी राम मंदिर के जो रंगोली वो इतनी जादा वाइरल होगी, इतनी जादा फेमस हो जाओंगी मैं उस रंगोली की वज़े से, और फिर जो अयोध्या की टीम थी, उन्होंने फोन करके हमें भुपाल बुलाया कि आपने जो महा पर बनाई थी, रंगोली बड़ी से, उसका छोटा सा पार्ट हमें यहां बना कर दिखाई है, तो वो बहुत जाले special moment था मेरे लिए, और उसी के मिलकर और फिर हमने एक और टास्क लिया कि हम बनाते हैं इंदोर से केदानात तक की रंगोली, जो कि अगर आप नॉर्मली कहीं पर रंगोली बनाते हैं, जो कि हमारा six world record था कि हमने एक खेत में रंगोली बनाई थी, हम जितना भी color डाल रहे थे, वो color नीचे नीचे जाते जा रहा था, मतब ग्रास से दिखी नहीं पा रहा था, रंगोली नहीं दिख पा रही थी, बट हमने नीचे बहुत जादा कोटिंग की, जो 12,000 square feet के रंगोली है, वो 12,000 square feet की नहीं थी, उससे चार गुना जादा थी, क्योंकि चार चार कोटिंग की हुई थी, हमने color की, उस floor के उपर, और ये task के बाद हमने सोचा कि अब हम हवा और आंधी तो हमने देखी लिए कि हमने हवा में का रंगोली कैसे बनाई है, रिकॉर्ड कैसे बनाया, उसी के साथ साथ, अब हमने plan किया कि हम बनाएंगे बर्फ में रंगोली, जहां पर oxygen भी कम होता है, हम उस level पर जा उनकी एज बहुत जादा कम है, और महाँ पर oxygen कम होता है, उस condition में आप रंगोली कैसे बनाऊगे, इतने colors लेकर कैसे जाओगे और सारे बच्चे बच्चे जा रहे हो, कोई तो बड़ा होना चाहिए, बट मैंने कहा कि नहीं, मैं सभी का ध्यान रखूंगी और मैं सभी को ल नहीं था, महाँ पर बहुत जादा बारिश हो रही थी, बरफ गिर रही थी, महाँ के जो पुरोहिद जी है, उन्होंने कहा कि तीन किलो मीटर उपर बरफ गिरी है, और हमें रंगोली बनानी थी नौरात्री के पहले दिन, हम सोच कर गये थे, कि हम उनके मंदिर को नौरात्री में और बहुत जादा डिफिकल्ट हो गया था, जब बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, तो पुरोहिद जी ने कहा कि अब तो यहाँ पर बरफ गिरने ही वाली है, आप लोग कुछ कर लीजिए, हमने बहुत बड़ी सी महाँ पर एक उपर जो लगात पर केदारनाथ और महाकाल की क्रपा ऐसी हुई कि महाँ पर हमने जब रंगोली बनाई तो दो दिन तक, महाँ पर दो दिन तक बारिश का कोई नामो निशान नहीं था, महाँ पर धूप थी, जब कि केदारनाथ में आपने सभी ने देखा होगा कि कभी भी ऐसा नहीं होता ह पाँच मिन्ट में बारिश हो रही है पाँच मिन्ट में धूप आ रही है तो कभी-कभी बर्फ से ही पुरा ढखा हुआ होता है पुरोहिद जी ने भी हमें आकर कहा कि आपने जो यहाँ पर रंगोली बना कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है ना तो हमने आपके भक्ती की शक्ती यहाँ पर देखिए कि आपने जब रंगोली बनाई तो बिलकुल बारिश नहीं हुए. तो भगवान का साथ बहुत जादा रहा है. और फिर मैं आप सभी को बताती हूँ कि केसे आप सभी famous हो सकते हैं और केसे आप अपने वीडियो को viral कर सकते हैं. अभी क्या होता है ना कि आपके पास talent बहुत है है ना बट आप बनाते बहुत कम हैं आप 10 days में एक कुछ sketch बनाते हैं या 10 days में एक कुछ dress बनाते हैं अगर आप fashion designer है तो या फिर आप कोई से भी artist हैं तो ऐसा ना करें डेली आपको खुद को upgrade करना हैं तो इसी point को लेकर आत tradition में या फिर आप exhibition बाहर नहीं लगा पाते हैं तो social media के थुरू आप अपनी life change कर सकते हैं आपको daily videos बनाने हैं daily आप अपने tips and tricks नए ready कर सकते हैं बहुत सारी चीज़े change कर सकते हैं मैं आपको बताती हूँ कि मैंने कैसे start किया मैंने अपनी जो रंगोली है रंगोली बनाना start किया रंगोली के videos बनाना start किया और मैं गई थी उसके बाद एक शादी में रंगोली बनाने के लिए और महा पर मुझे order मिला था couple की रंगोली बनानी थी और फिर उसके बाद क्या हुआ कि हमने रंगोली ली और उसको hall में रख दिया कि शाम को उसको हम present करेंगे reception के टाइ टूट है फिर मैं पूछा कि रंगोली कैसे खराब हुई मतलब किसने की सबी को पता है कि महा पर रंगोली रखूरी हुई और उसको कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि एवनिंग हो गई गई ती और मैं रंगोली अब नहीं बना पाती बट महां से मुझे एक हुए बहूँ अ पता नहीं से लेगा कि वो रंगोली है है ना सो मैंने मिटाना स्टाट किया मैं पूर्टेट रंगोली बनाती थी मैंने उसको मिटा के उसके रिवर्स वीडियो बनाना स्टाट किये महां से मेरे टिक टॉक के जो फॉलोवर से वो बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए और एक टाइम आया कि 1 million complete कर लिये थे बहुत जादा खुश थी मैं और उसके बाद 2 दिन में 2.3 million complete हुए वो तो और भी जादा खुशी की बाद थी और उसके बाद जब 2.3 मेरे followers थे तब TikTok हो गया Ben अब कुछ भी नहीं है अभी आपके पास अपका TikTok हो गया Ben फिर हमने किया Instagram स्टार्ट और Instagram पर जैसे जैसे में hardest time था कि मेरी तबिद बहुत जादा खराब हो गई थी जैसे तैसे में थोड़ी ठीक हुई उसके बाद दादी की तबिद खराब हुई दो से तीन दिन तक मैं उनको hospital लेकर गई और फिर महा से एक राद तीन दिन के बाद उनको सांस लेने में बहुत जादा problem आने लगी हम ने उनका oxygen चेक किया oxygen उनका कम से कम हो रहा था और मेरे यहां पर followers बढ़ते जा रहे थे एक साइड बहुत जादा टेंशन वाला moment था और एक साइड जो दादी बोलती थी कि तुम इतनी महनत कर रहो राद भर वीडियो बना रहे हो तुम्हारा महनत का फल कम मिलेगा तुम् जन है वो कम हुआ दुसरे दिन हम उनको सुब होस्पिटल लेकर गए तो मुमेंट ऐसा था कि पापा गाड़ी चला रहे थे कार चला रहे थे मैं पीछे बेठी हुई थी दादी पीछे लेटी थी उनका सर मेरे गोदी में था और उनको मैं देख रही थी उनको बहुत सरवत थी कि हां हंड्रेट के कव होंगे कव होंगे बट वो ऐसे मुमेंट पर हुआ कि कुछ कहां नहीं जा सकता उसके बाद दादी चले गई लब बहुत जादा हाडस टाइम था वो मेरे लिए बैड नहीं मिल रहे थे बहुत साजरी चीजे हो रही थी और कोवीड में वो बहुत जादा महनत की मैं घर पर नहीं रुक पाती थी क्योंकि घर पर जब तक मैं रहूंगी मुझे उनकी याद आएगी मैं राद भर रंगोली बनाती थी रात में 5-5-10-10 मिनिट के अंदर दादी आती थी पूछती थी कि ठीक तो हो ना पानी लाकर दू रंगोली और च चले जाती थी कोविड में में स्टूडियो जाती थी पूरा पैक करके में अमरजीत उननती अरपीता कुछ जो बहुत क्लोज मेरे स्टूडेंट से हम सब मिलकर वहां पर दिन रात वीडियो बनाते थे और उन दिन रात की महनत का फल हमें ऐसे मिला कि हर दूसरे दिन 100 के से 200, 300, 400, 500 ऐसे हमने दो महिने में एक मिलियन का सफर ते गया सो मैंने आप सभी को ये तो बताया कि मेरी लाइफ का जो हार्डेस्ट पॉइंट था वो क्या था बट वो भी पॉइंट है जब मैं बहुत जादा खुश थी मतलब सातवे आसमान पर थी क्योंकि मैंने जो अपना फिफ्ट वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था उसमें विराट कोहली सर की रंगोली बनाई थी और उनके बड़े पर उसे अपलोड की थी और विराट कोहली सर ने उसकी स्टोरी अपलोड की इतने बड़े अकाउंट से जो हमारा इंडिया का सबसे बड़ा अकाउंट है इंस्टाग्राम पर उस पर अपनी स्टोरी देखना मतलब सातवे आसमान को चू लेना वो वाली फिलिंग्स ही मेरे लिए मतलब बहुत जादा एक्सेटेट थे वो खुशी में आप सभी को नह सब्सक्राइब और एट मिलियन भी जल्दी से कम्प्लीड होने वाले हैं और उसी के साथ साथ मेरे छे अलग से चैनल है जिन पर हम बहुत सारी चीज़े सिखाते हैं और सिखाते सिखाते अभी तक मैं 5000 प्लस स्टुडेंट्स को सिखा चुकी हूं और जो मैंने जिन स्टु इंडिया हमें सिखा चुकी है हम ऑनलाइन क्लासेश लेते हैं और उसमें आर्ट का इतना ज्यादा नौलेज देते हैं कि कभी भी कोई पैरेंट ये ना बोले कि आर्ट में क्या रखा है वो भी अपने वीडियो उसको उस लेवल तक लेकर जा पाए है बहुत सारे लोग मु थे लिए 10 रूपह की रंगोली को आज उसने करोडो तक पहुचा दिया तो रंगोली की तो चीमता वो बहुत कम है बट उससे आप इलन्ट बहुत ज़ादा दिखा सकते हो है आप भी प्konसेशापनों से श्टार्ट कर सकते हो उसे ठीनची अग पूरे दुनिया तक ले जा record भी बना सकते हो और अब हमेशा बोलते हैं न कि यह परिशानी आ गई या वो परिशानी आ गई तो परिशानी आ Staffhand किस की life में नहीं आ ती जब मैं रंगोली बनाती थी ना दादी वाले घर पर क्योंकि मेरे हर काम की शुरवात दादी वाले गर से होती है आपने ये बहुत सारी जगह सुना होगा देखा होगा तो मैंने रंगोली जब मैं वहाँ पर बनाती थी फ्लोर पर बनाती थी वो बहुत नीचे है घर और बारिश में वहाँ पर पुरा पानी आ जाता था एक बार मैंने गणेजी की रंगोली वहाँ पर बनाई गनेज जी और एक छोटी बच्ची जो हमारा घर में काश्वी है उनकी रंगोली मैंने वहाँ पर बनाई पूरी ड्रॉ कल ली आदा में कलर कर चुकी थी और घर में पानी आना स्टार्ट हुआ मैं दादी मेरे स्टूडेंट्स अमरजीत और हम सबने मेरा छोटा भाई ये रूदर हम सबने जो अपने पास बोर्ड होते हैं वो बोर्ड लिया बोर्ड से हम पूरे घर के बाहर पानी निकालते रहे कि वो रंगोली तक पानी ना आचाए बट एक टाइम ऐसा आया कि पूरी रंगोली पर पानी आगया और ऐसा मेरे साथ बहुत बाहर हुआ है क्योंकि बारिश में मैं कभी भी कुछ बनाई नहीं पाती थी बहुत सारी परेशानिया आती थी बहुत सारी चीजे होती थी और एक बार तो ऐसा हुआ था कि मुझे बहुत ज़ादा फीवर था मतलब 103 ड बनाया उसे एडिट किया अपलोड किया स्टार्टिंग में उस पर कोई रिस्पॉंस नहीं आया इतना साधा और देखते ही देखते वो वीडियो 100 मिलियन क्रॉस कर गया वो भी इंस्टाग्राम पर सो अगर आपके पास थोड़ा सा भी टैलेंट है तो उसे गवाईये मत महनत कीजे और कंटीनियू रखिये मैं आज 9 साल में यहाँ पहुच्यों क्योंकि मैं एक चीज़ पर अड़ी रही अभी भी अगर कोई मुझे बोलता है ना कि आप ये शूट कर लीजे आप सॉंग श तो मैंने रंगोली को कभी नहीं छोड़ा सो आप भी अपनी रंगोली को या आपका जो भी टैलेंट है जो भी चीज़ें उसको ना छोड़े क्योंकि आज भी अगर कोई मुझे मिलता है अगर मुझे ऐसे ही पहचान लेता है तो सीधे वह बोलता है रंगोली मिटाने वाल इसमें ऐसा था कि आपकी लाइफ का प्राउड मुमेंट वो होगा कि जब आपकी स्कूल वाले आपको एजन चीफ गेस्ट बुलाए तो वो रियल देखकर थोड़ा सा लगा कि नहीं अब तो बहुत सारी चीज़े करनी है बहुत सारा आगे बढ़ना है ऐसे करते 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 मैं उस मुकाम पे भी पहुँच गई जब मेरे स्कूल वालों ने मुझे एजन चीफ गेस्ट इनवाइट किया और ये जो एक बात है ये इतनी ज़ादा प्राउड मुमेंट है मेरे लिए कि मैं बता नहीं सकती उसी के साथ साथ जिस कॉलेज वो मुझे एडिमिशन नहीं म मिला जहां जहां पर भी मैं रिजेक्ट होई हूँ महां पर भी एजन चीफ गेस्ट मुझे बुलाया जाता है और बहुत बार में गई हूँ तो बहुत ही अच्छी फीलिंग है ये कि आप एक छोटे से लेवल से उठे हो आपने महनत की है और महनत करते करते आप यहां तक पहुंच जहो बट आपको यहां पर एक ही चीज दिहान रखनी है तो अभी भी किसी चीज को बीच में नहीं छोड़ना है कंटीनियू रखो और कुछ न कुछ उसमें नेक्स लेवल करते रहो जैसे कि आज आपने कुछ बनाया है कल आपको उसका कुछ अच्छा बनाना है आपको उसका और अच्छा बनाना है ऐसे पूरा चींज करते जाना है ऐसा नहीं है कि अगर आपने ABCD से स्टार्ट के आप Z तक आ गए हो अपने स्पैलिंग बनाना स्टार्ट कर दिये फिर से आप ABCD पर जा रहे हो यह कभी भी नहीं करना है आप जितने भी वीडियो बना रहे हो एडिट इंग कर रहे हो जो भी चीज़ें एक लेवल अप जाओ आपे जाओ कि जरीये मैं बहुतत कुछ करना चाहती हूँ अपनी लाइफ और बहुत सारे रिकार्ट बनाना चाहती हो बहुत सारे स्टूलेंट को सिखाना जाहती हूं उनसस उनस साथ मिलकर बहुत अलग ही लेवल के अपनी आर्ट की दुनिया बनाना चाहती हूँ कि कोई पैलेंट्स अपने बच्चों को ये ना बोले कि आर्ट में क्या रखा है या फिर आर्ट क्यों करना है या फिर जो स्टुडेंट्स को आर्ट वक को फार दिया जाता है या फिर उसे कच्रे में फेक द पड़ाना चाहती हो उसको मैं बहुत उपर तक ले जाना चाहती हो तकि अगर किसी में टैलेंट है ना तो टैलेंट डब करना रहे टैलेंट निखरे और इतना निखरे कि पुरी दुनिया पर चाह जाए बहुत सारे लोग मुझसे पूछने आपकी शादी क्या हुई आप मैरिड हो या नहीं मैरिड हो तो आज मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि शान मेरी लाइफ में आये थे बहुत पहले वो आये थे ऐसा नहीं है कि मेरा नेम फेम देखकर वो मेरी लाइफ में आये जब मेर 5,000 Instagram पर followers थे और 1-2,000 मेरे subscribers थे YouTube पर तब वो मेरी life में है उन्होंने तब से मुझे बहुत जादा support किया हर वीडियो सबसे पहले मैं upload करती थी शान को phone करती थी वो office में होते थे मैं उनको बोलती थी जल्दी से सबसे पहले आप ही video देखो आप ही story पर upload करो और आपका ही comment मु का support मिला और फिर शादी का time आया और दादी का बहुत जादा था दादी को ऐसा था कि इसकी शादी हो जाए इसको मैंने बच्पन से अपने पास रखा है इसकी शादी हो जाए second day ही अगर मैं चले जाती हूँ इस दुनिया से तो मुझे कोई फरक नी पड़ेगा बट इसकी नहीं हुआ दादी बहुत पहले चली गई और शादी का time आया तब मैं बहुत जादा डरी हूई थी क्योंकि दादी नहीं थी मेरे पास मैं अपनी कुम कुम माम जो है गुरू जो है उन्से पूछती थी कि मैं मैं चादी के बाद में कंटीनियू कर पाऊंगी या नहीं कर इसा तो नहीं है कि जिम्मेदारिया बहुत जादा आ जाएगी या मैं घर में ही फसी हुई रह जाओंगी मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी मैं इतनी सारी चीजे कर ली है अब ऐसा तो नहीं होगा ना कि मैं थोड़ा पीछे चले जाओं मतलब आगे जाने की जगह मैं पीछे तो मैं आमने समझाया, ऐसा कुछ भी नहीं है, थोड़ा टाइम लगेगा, चीजों को थोड़ा टाइम लगेगा, तुम्हें समझना पड़ेगा, उन्हें समझना पड़ेगा, साथ मिलकर सलोगे, तो आगे तक बहुत अच्छे से पहुच पाऊगे, सो शादी का टाइम आया, शादी हुई, दादी को हमने बहुत जादा मिस किया, बट जितने भी स्टूडेंट है, मतलब दिल सा धन्यवाद कहना चाहूंगी, मैं अपने सारे बच्चों को जितने भी मेरे स्टूडेंट से, सब एजन फैमिली रहें, मुझे दादी के खट सु सुमा है, उनमें मैंने दादी को देखा, लिटरली मैंने दादी को देखा, जैसे दादी मुझे सपोर्ट करती थी, वो मुझे हर टाइम सपोर्ट करती है, वो बहुत जादा मोटिवेट करती है, जो पापा जी है, ससूर जी है मेरे, वो भी हर चीजे बताते हैं, अगर मु जादी के बाद तो मैंने और जादा आर्ट वक करना स्टार्ट कर दिया और जादा चीजे चेंज हो गई है अब जब मैं वो अकेली या दादी के साथ करती थी अब यहां पर मेरे पीछे बहुत सारे लोग आ गया पूरी फैमिली आ गई है तो बहुत जादा अच्छा लगता है पापा का बहुत जादा सपोर्ट मिलता है हर चीज में तो थैंक यू और